50 course मैं आपको इसी वीडियो में free दे दूगा कुछ course यहां पर आपको Hindi में मिलेंगे और कुछ मिलेंगे आपको English में course की language कौन सी है वो आप यहां से पता लगा सकते हो कि यह course की language है कोर्स की details नीचे आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं यह समय कोर्स में क्या-क्या पढ़ाया जाएगा course content, requirement, description सारी चीज़े और course कितिनी देर का है वो भी यहां पर लिखा हुआ रहता है और सबसे अच्छी बात इन course की यह रहती है कि course आपको बिल्कुली free मिल जाते हैं इसके लिए आपको कोई भी debit card, credit card किसी भी तरीके payment करने तक की यहां पर कोई card की भी ज़रुरत नहीं पड़ती है और इनको कोई भी चाहिए वो student हो या job करता हो या घर पे बैठा रहता हो कोई भी इन course इसको free में कर सकता है और आप लोगों के लिए मैं ऐसी वीडियो regular लाता रहता हूँ जहां पर 50-100 course हर वीडियो में रहते हैं अगर आप इसका benefit लेना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल एकन आ रहा है और पर सेट कर लेना नहीं करोगे तो आपको वीडियो लेट मिलेगा और अगर वीडियो लेट मिलेगा तो कोई भी course free नहीं रहेगा क्योंकि जो भी course है एक offer के तहत free आता है certificate भी मिल जाएगा तो क्या है पूरा process चलिए start करते हमारी वीडियो में दोस्तो course को free लेना बहुत आसान है मैं आपको बस screen पे वो course दिखा दूँगा जैसे के अब आपका course है complete Microsoft Word Excel PowerPoint course तो यह Microsoft Office का course है किसी भी job के लिए अगर आप जा रहे हैं तो यह आपकी basic lead रहती है कि आपको कमसे का Microsoft Office तो आए और वो complete तीनों ही चीज़ आपको single course में सिखा ही जा रही है तो इस course को बिल्कुल भी miss मत करना अगर आप किसी भी job के लिए apply कर रहे हैं तो क्योंकि यह आपका हर job में काम आनी आने वाला है course को free लेना बहुत असान है जैसा कि मैंने बताया अगर आप इस course को free लेना चाते हो तो आप लोगों को सबसे पहले course का number देख लेना है जो कि यहाँ पर टॉप पे लेखर रखा है course number 1 इसके बाद आपको इसी video के description में चले जाना है same number 1 के आगे आपको एक link मिल जाएगा आप लोगों को बस उस link पर click कर देना है जैसी आप लोग उस link पर click करोगे आप लोग directly इस page पर आऊँगे और जो course आपको automatically free दिख जाएगा अगर free नहीं दिख रहा मतलब आप लोग यार थोड़ा सा लेट हो गए हो और अगली बार जल्दी आने की कोशिश करना तो आभी से आप चैनल को subscribe करके bell icon press कर दो और अगर यह course अभी क्या भी free दिख रहा है तो बहुत अच्छी बात है enroll नहीं पर click करो login sign up कर लेना जो कि आप लोग 2 मिनट में कर सकते हो Google, Facebook या Apple की help से एक बार login sign up हो जाओगे, checkout page पर आजाओगे, यह आपका course complete Microsoft Word Excel PowerPoint course, enroll नहीं पर click कर देना, यह आपका finalist chapter अब आप course में enroll हो चुको है, देख सकते हो, मैं यहाँ पर course में enroll हो चुको हूँ, आप भी same method यहाँ पर apply करेंगे, तो आपको भी course free मिल जाएगा, अब बस आपको start course प 20 मिनट का और powerpoint दो घंटे 27 मिनट का रहने वाला है, सारी चीज़ आपको step बैस बता दी जाएगी, और course complete करने पर आपको certificate भी मिल जाएगा, certificate ले निकले पहले सारी course की वीडियो देख लेना, उसके बाद आप इस overview वाले section पा जाना, नीचे scroll करोगे, यह रहा आपका certificate का section, जहां पर एक button है, Udemy certificate नाम से यह रहा, पर यह button आपका तभी unlock होगा, जब आप course को complete कर लेते हैं, तो पहले course complete कर लेना, फिर आपका button unlock हो जाएगा, जिस पर click करके, आप लोग कुछ ऐसा दिखीने वाला certificate, free of course, download कर सकते हैं, और अगर आप चाहते हो, आपका certificate में वीडिय फीचर करूँ, तो फिर आप उसके लिए मुझे मेरे WhatsApp, Facebook, Telegram, Instagram, कहीं पर भी अपना certificate भीड़ सकते हो, ताकि मैं आपका certificate भी वीडियो में दिखा सको, और आप लोग connect हो सकते हो, लिंक आपको description में मिल जाएगा, तो यह था आपका पहला course, और अगर आपको कोई course free नहीं द साल देना, साथ में लिख देना, I missed, और उस दिन की date, जिस भी दिन आपको इस वीडियो को देख रहे हो, या जिस भी दिन आपने उस course को last time free देखा, तब ही मैं next time उस course को free में लेकर आपाऊंगा, चलते हमारे दूसरे course की तरफ, जो कि यह रहा हमारा Python का course, जिन भी लोगो को coding वेगरा सीखने हो, उनके लिए भी बहुत सारे course में लेकर आऊं, इंटर्वू लेवल तक की सारे course में लेकर आऊं, तो यह प्लीज वीडियो अंट तक देखना, तक कि आपका मैं जादा जादा benefit करवा पाऊं, तो जिन भी लोगों को coding सीखने हो, Python के साथ आप start कर सकते तो बहुत असान language है, सबसे easy syntax माना जाता इसका, और यह data science में, analyst में काफे जगा काम भी आती है, आप लोग इसको सीख सकते हैं, अगला course, यहाँ पे एक web app बनाने का basically एक project-based course हैगा, चुकि आप next.js की help से बना सकते हो, तो अगर आप colleges में हो और आपको किसी की projects की जरूरत है, तो आप लोग कुछ इस type के courses को submit कर सकते हो, और अपने resume में भी add-on कर सकते हो, अगला course, आपका SQL का रहने वाला SQL developers का, इसके इंदर आपको data analyst और BI जैसे चीज़े, सारी चीज़े आपको सिखाई जाएंगी, अगला course, अगीन आपका, यहाँ पे react.js की help सा front end बना सकते हो कैसे बनाना है, पूरा आपको इस course के इंदर बताया जाएगा, अगला course, यहाँ पे video design का मिल जाएगा, जो की cap cut, आपका tool एक app रहता है, वहाँ पे आप लोग video editing कर सकते हो, viral reels वगरा बना सकते हो, तो इसके ओपर course मिल जाएगा, अगला course, यहाँ पे python में automation का course मिलेगा, optimization problem किस तरीकिस आपको solve करने है, python की वह आप यहाँ पे देख सकते हो, next course, यहाँ पे अगर आप, मैंने बताया था, कि अगर आप coding के लिए प्रिपेर कर रहे हैं, इंटर्वीज के लिए, तो इसके में यह course आपके help करेगा, lead code में, जो Java के programming है, algorithms वगरा, वहाँ पे आपके discuss क सरवाय जाएंगे, तो आप लोग इस course को seriously कर सकते हैं, यह especially software developers के लिए में course लेकर आया हूँ, या अगर आप 4, 13, 30 year student हो, internship पर job search कर रहे हो, तो भी आप लोगों के लिए बहुत ही जदा helpful course रहने वाला है, next course की तरफ चलेंगे, maths के अंदर linear algebra का course रहेगा, प्रागे आपको maths के अंदर ही polynomials का course मिल जाएगा, next course यहाँ पर web development के अंदर आपको एक अच्छा सा course मिलेगा, जहाँ पर आप लोग क्या है, movie streaming websites या OTT जैसे Netflix हो गया, उस तरह की websites आप लोग यहाँ पर create कर सकते हो, तो एक project-based course रहने वाला, और इसी के ओपर आप लोग एप भी बना सकते हो उसके ओपर भी मैं a course इसी वीडियो में लेका रहा हूं, तो वीडियो प्लीज अरन तक ज़रूर देखना, 12th course NFT जिन भी लोगों को अपने खुद के NFTs launch करने, वो यहाँ पर इस course के साथ कर सकते है, next course again, यहाँ पर codec interview के regarding course मिल जाएगा, जहाँ पर lead code के अलग-अलग questions क्योंकि competitive programming का बहुत ही अच्छा हिस्सा रहता है, next course आप लोग graph theory पढ़ सकते है, algorithm जो होती है, java के अंदर उसको, next course backtracking और recursion algorithm आप यहाँ पर सीख सकते है, java के अंदर, इसके बाद आप अगर canvas सीखना चाहते है, graphic designing के लिए बहुत अच्छा tool है, complete canvas आपको इसको एक course के सिखाया जाएगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग जो कि यहाँ पर 19th नमबर पर एक course रहने वाला है, game maker studio का रहेगा, जहां पर आप लोग game development सीख सकते है, इसके अंदर आपको एक space game बनाना सिखाया जाएगा, आगे चलते हैं, यहाँ पर unity का आपका course रहने वाला है, जो कि game development एक अच्छा platform रहे है, इसके बाद आपको यहाँ पर एक project based course रहेगा, जहाँ पर क्या आप लोग एक coffee shop system बना सकते हो, PHP और MySQL की help से, अगला course reverse engineering का रहेगा, जो कि आपका network and security और ethical hacking जैसी जगा पर use हो सकता है, आगे बढ़ते हैं, conflict management का course रहने वाला है, जो कि आपकी communication को strong क करेगा और आपकी personality को develop कर देगा, इसके बाद आपका plumbing का एक course रहने वाला है, जो भी लोग engineering background से students हैं, उन लोग के लिए helpful course रहने वाला है, अगला course आपका point of sales का रहेगा, तो जो भी लोग sales में और accounting में काम कर रहे हैं, उन लोग के लिए यह course helpful रहने वाला है, आगे चलते अगला course contract law का रहेगा, business laws के इंदर रहाता है यह course आपका, इसके बाद Java and C++ का complete course है, sorry PHP का complete course रहने वाला है, साड़े चार घंटे का, आगे चलते हैं, यहाँ पे आपको personal finance and time management का एक combined course हैगा, next course CSS3, goodstrap, javascript and PHP का course रहेगा, 31 नमबर पे, python and class framework का course होगी, काफी बार free में आता C sharp, जिन भी लोगों को सीखने हो, complete सीख सकते हैं, अगला course, जिन भी लोगों coding सीखने हो, basics से आप यहाँ पे कर सकते हैं, coding वे गारा, next course आपका रहने वाला है, 34 नमबर पे, तो जिन भी लोगों coding सीखने हो, Java के थूरू आप यहाँ पे कर सकते हैं, चीजों को start 3.5 घंटे क कोर्स रहेगा, next course Oracle Primvra P6 का कोर्स रहने वाला है, next course Deep Web करेगा, ethical hacking में भी कोर्स आपके help करेगा, इसके बाद quantity finance करेगा, जो कि आप Python के थूरू कर पाएंगे, next cloud computing को कोर्स हैगा, यानि आप खुद का एक super power, super computer यहाँ पर design कर सकते हो, भी cloud basis पे, अगला course game development करेगा, 3D game develop कर स आप लोग यहाँ से, next course यहाँ पर lookers करेगा, जो कि data visualization का एक tool है, अगला course यहाँ पर coin collecting करेगा, जिस आप side hustle की तरह use कर सकते है, next course यहाँ पर खुद का आप लोग digital marketing agency start कर सकते हो, उसके लिए क्या क्या चीज़ अचीज है, वो आपको इस course के नदर बताई जाएंगी, अग next course affiliate marketing का रहेगा, wordpress में आप लोग कर सकते हो, 45th course, awk tutorial रहने वाला data science के लिए help करेगा, next course यहाँ पर हिंदी में रहने वाला android app development करेगा, पूरा, जो कि हिंदी में मेलेगा, पहली बार हिंदी में है, तो अगर आपको हिंदी में सीखना हो, तो आप यहाँ पर सीख सकते है, स आप e-commerce website develop करना चाहते है, तो वो कर सकते हो, और जो आज का आखरी कोर्स है, यह आपका movie streaming app या OTT आप Netflix जैसा जो app है बना सकते हो, यह course आपका English में रहेगा, इसके ओपर website कैसा बनाने है, वो भी course में अलड़ी दे चुक हो, और यह app का है, तो app भी आप यहाँ से design कर सकते ह अच्छा लगा, सबसे पहले video एक like कर देना, एक second लगता है like करने में, तो फटा-फट like कर दो, चैनल को subscribe नेगा, तो subscribe करने के साथ यह bell icon आ रहा है, all पे click कर दो, नहीं करोगे, आपका नुकसान होगा, next time video late मिलेगा या नहीं मिलेगा, दोनों में आपका नुकसान है, अग कर लो, जब भी next time video आए, वीडियो देख लेना, और आप लोग ज़्यादा ज़्यादा courses को free ले पाऊगे, मैं मिलूँगा आपको next video में, ज़्यादा ज़्यादा courses के साथ, तब तक के लिए सभी लोगों को tata, bye bye and take care.